राष्ट्रीय पोषण माह के तहत प्रदेश के सभी जिलों में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। बैतूल के कृषि विज्ञान केंद्र एवं महिला बाल विकास के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित कार्यक्रम में महिलाओं और बच्चों को पोषण आहार की जानकारी दी जा रही है। देखिए एक रिपोर्ट।
राष्ट्रीय पोषण माह में बैतूल बाजार के छब्बीस आंगनवाड़ी केंद्रों में मोटे अनाज की प्रदर्शनी लगाई गई। के वी के बैतूल के सहयोग से लगाई गई इस प्रदर्शनी में मोटे अनाज जैसे बाजरा, मक्का, कोदो, कुटकी से निर्मित व्यंजन प्रदर्शित किए गए। प्रदर्शनी के जरिए महिलाओं और बच्चों को पोषण आहार का महत्व बताया गया। वहीं नुक्कड़ नाटक के माध्यम से पोषण आहार का महत्व बताया गया। छात्राओं ने नाटक के जरिए कुपोषण के दुष्प्रभावों की जानकारी दी और पोषण आहार लेने की अपील की।
जा रसोई घर में ज्वार बाजरा रागी पिसवाई रखत रहा, ओका रोटी बनवाओ।
श्री अन्न धान को हमें अपने खाने में सम्मिलित करना है, क्योंकि आजकल का रुझान हो गया है कि वो विदेशी खानों को हर बच्चा बड़ा सब लोग खाना चाहते हैं, पर कोई भी हमारे पौष्टिक खाने की ओर देखता ही नहीं है। तो हमारा ये मैसेज है कि जो श्री अन्न है, कोदो, कुटकी, सावा, ये सभी को अपने संतुलित आहार में शामिल करें और अच्छा और पौष्टिक आहार खाएं, जिससे कि ये जो बीमारियां हो रही हैं, बहुत सारी चीज़ों की न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है जैसे कैल्शियम वगैरह, तो इससे ये जो हमारा संतुलित आहार रहेगा।
कृषि विज्ञान केंद्र में महिला बाल विकास विभाग जो है बैतूल का, उसने यहाँ पर पोषण माह का आयोजन किया था और उसका उद्देश्य ये था कि जो गांव-गांव तक ये पोषण के संबंध में जो जानकारी है, जो जागरूकता अभियान है, वो पहुंचे और लोगों के भोजन में पोषक तत्वों की पूर्णता हो।
पोषण आहार जागरूकता कार्यक्रम के माध्यम से मोटे अनाज मिलेट्स के बारे में फैली भ्रांतियों को दूर करने के उपाय बताए गए। अधिकारियों ने बताया कि आज के दौर में मोटे अनाज के व्यंजन भोजन की थाली से लापता हो गए हैं। ये अनाज शरीर में विटामिन, प्रोटीन सहित अन्य पोषण तत्वों के महत्वपूर्ण कारक है। वहीं कार्यक्रम के दौरान समस्त कार्यकर्ताओं, अधिकारी और छात्राओं ने सफाई बनाए रखने की भी शपथ ली।
हमारा कर्तव्य है कि गंदगी को दूर कर सजग रहूंगा।
सबसे बड़ी चीज़ तो ये पोषण का जो कुपोषण और की शिकायतें आ रही हैं, सरकारी स्तर पे कई परियोजनाएं ला के इनको कुपोषण से बचने की उपाय भी किया। आज का जो उद्देश्य था मेनली कुपोषण को हटाने से संबंधित जितनी पोषक तत्वों से भरपूर अनाज है, श्री अन्न वगैरह है, उनके बारे में जानकारी हमारे किसान बहनों को दिए दिया गया है। और मुझे उम्मीद है इन्होंने काफ़ी हद तक काम भी किया इस संबंध में, काफ़ी अच्छे अच्छे व्यंजनों ने इन्हें यहाँ पे प्रदर्शित किया है। मुझे लग रहा है इसको यदि पॉपुलराइज किया जाता है तो आम जनता तक ये पहुँचेगी, तो पोषक तत्वों का भरपूर भोजन आम जनता तक मिलेगी।
मिलेट्स के व्यंजन हमारे आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के द्वारा तैयार किए गए हैं और इस कार्यक्रम में मिलेट्स की उपयोगिता और इनको जो है एक्सेप्टेंस समुदाय में मिले, लोग इसको उगाएं और अपने भोजन का जो है अंग बनाएं, इस थीम को लेकर के आज का कार्यक्रम आयोजित किया गया था।
पोषण जागरूकता के माध्यम से स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आयोजित इन जागरूकता कार्यक्रमों का मुख्य उद्देश्य स्वस्थ खान-पान की आदतों को बढ़ावा देना तथा बेहतर जीवन शैली में पोषण की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। बैतूल से मनोज देशमुख के साथ bureau report, D D news, Bhopal.